नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है param kushwaha और आप देख रहे हैं tech with Param YouTube channel. दोस्त, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक हिडन वीडियो रिकॉर्डर एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्त, ये इतना अच्छा एप्लीकेशन है, मतलब अभी तक जितने एप्लीकेशन मैंने यूज़ किए हैं ना या फिर जिनके रिव्यू दिए हैं, उन सब में से ये बेस्ट एप्लीकेशन है। और इसका मैं बेस्ट क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसमें वाकई में कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा। तो प्लीज़ ये वीडियो आप ध्यान से देखें, क्योंकि बहुत बारी ज़रूरत पड़ जाता है। कई बार हमारे सामने ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिसको आपका दिल करता है कि मोबाइल में आप उसी समय इसको रिकॉर्ड कर लें, और वो भी हिडन तरीके से। कई चीज़ें आप डायरेक्ट शूट कर सकते हैं, कई चीज़ें डायरेक्ट शूट नहीं कर सकते। अगर आपको किसी की सीआईडी करनी है या फिर कोई चीज़ें ऐसी हो रही हैं जिसको आपको हिडनली रिकॉर्ड करना है, एक प्रूफ के तौर पे सेव करके रखना है, तो उस चीज़ के लिए आपको डायरेक्ट कैमरा ओपन करके वीडियो शूट नहीं कर सकते। उसके लिए आपको हिडन एप्लीकेशन की ही ज़रूरत पड़ेगी। तो ये एप्लीकेशन दोस्त आपके बहुत काम आने वाली है और ये इस तरह के एप्लीकेशंस में सबसे बेस्ट है, तो इसलिए ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ही, और ये वीडियो भी आप ध्यान से देखें। दोस्त, इस एप्लीकेशन को का नाम है जैसे Quick video recorder, और इसको आप पहले इंस्टॉल कर लें। मैंने समय बचाने के लिए इसको पहले से इंस्टॉल कर लिया है। तो देखिए, अगर आपके फ़ोन में जब तक इंस्टॉल होता है तब तक मैं आपको बता दूँ कि इसकी जैसे रेटिंग भी बहुत अच्छी आ रही है, 4.4 की आ रही है। ठीक है दोस्त, सबके रिव्यू भी इस पर काफ़ी अच्छे आए हैं। और अगर आपको इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ देखना है तो ये देखिए, यहाँ पे सारे ही रिकॉर्ड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा डाउनलोड्स भी हैं इस एप्लीकेशन की। तो दोस्त, यही है सारा ये एप्लीकेशन। अब इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद आप चाहे यहाँ से इसको ओपन कर लें। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। थोड़ी बहुत यहाँ पे ऐड भी आते रहते हैं। यहाँ पे ये देखिए, कुछ अगर आप रिमाइंडर यहाँ पे सेट करते हैं रिकॉर्डिंग के लिए तो ऑटोमेटिकली, मतलब यहाँ पे ये फीचर्स मिलते हैं कि ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी अगर आप टाइम यहाँ पे सेट कर दें, अलार्म सेट कर दें तो। देखिए है ना, मतलब एक जो फीचर जो इसको प्रो बनाता है, मतलब ऑटोमेटिकली यहाँ पे रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी अगर आप यहाँ पे डेट टाइम सेट कर देते हैं। और दूसरी जो इस एप्लीकेशन को बहुत ही बेस्ट बनाती है वो ये है कि यहाँ पे उनतीस मिनट का रिकॉर्डर टाइम। दोस्त, जितने भी एप्लीकेशन आप यहाँ प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे ना, वो कोई एक मिनट का रिकॉर्डिंग का टाइम देता है या फिर कोई पाँच मिनट का, उससे ज़्यादा कोई भी एप्लीकेशन आपको टाइम नहीं देता कि आप फ्री में एप्लीकेशन को यूज़ करो और इतनी देर की हिडन वीडियो रिकॉर्ड कर लो। लेकिन ये एक लौता एप्लीकेशन है जो आपको अप्रॉक्स तीस मिनट का टाइम देता है और वो भी फ्री में। इसके बाद दोस्त, जैसे कि आपको मैं दिखाई दूं कि यहाँ पे देखिए, आप एक मिनट से तीस मिनट तक मैक्सिमम आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। दूसरा जो चीज़ इस एप्लीकेशन को बेस्ट बनाता है वो ये है कि आप यहाँ पे रिपीट रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। मतलब एक बार आपने उनतीस मिनट की रिकॉर्डिंग करी और उसके बाद अगर और भी चीज़ रहता है तो आप रिपीट इसका ऑन रखें, वो दोबारा से फिर शुरू हो जाएगा और एक और फाइल क्रिएट कर देगा इतनी देर का।
कैमरा आप यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों ही सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब जो भी कैमरा आप चाहें यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं जो आप यूज़ करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे फ्रंट हो गया या फिर बैक करना है तो बैक कैमरा आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जो भी अगर आप रिकॉर्ड करते हैं ना, वो यहाँ से मतलब ये एक बार आपको ऑन करना है। जैसे कि मैंने यहाँ से ऑन किया और ये देखिए रिकॉर्डिंग का टाइम शुरू हो गया और पीछे यहाँ पे माइक भी काम करना शुरू कर दिया और कैमरा भी शुरू कर दिया। फिलहाल मैं इसको रोक देता हूँ। ऐसे कर देने से ये वीडियो यहाँ पे रुक गया। और ये फाइल कहाँ जाती है, तो फाइल जाती है हमारी गैलरी में। गैलरी कैसे चेक करना है, तो ये देखिए यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन है, यहाँ से हम चेक कर सकते हैं। यहाँ से उस वीडियो को हम ट्रिम भी कर सकते हैं, कुछ अगर अकाउंट की सेटिंग करनी है तो सेटिंग भी हम कर सकते हैं। बट ये कि जैसे ये ए, मतलब फ्री एप्लीकेशन है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे ऐड आता रहेगा और उसका हमें सामना करना पड़ेगा। देखिए रिकॉर्डिंग यहाँ पे कंप्लीट का है, vibration when video record start, मतलब वाइब्रेट हो जाएगा, अगर रुकता है तभी थोड़ा सा वाइब्रेट हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा। अगर do not disturb आप करना चाहते हैं वेल रिकॉर्डिंग, तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि जब ये रिकॉर्डिंग चल रही है हिडन, तब बीच में कोई कॉल वॉल ना आए, कोई किसी भी तरह की आपको डिस्टर्बेंस ना आए। शटर साउंड आपको चाहिए या नहीं चाहिए, पाउज एंड रिज्यूम का भी यहाँ पे ऑप्शन है, मतलब कि बीच में आप वीडियो को रोक भी सकते हैं। स्टोरेज आपको कहाँ करना है वो आप उसको चेंज भी कर सकते हैं, उसका लोकेशन जो ऑटोमेटिकली जो सेव होता है वहाँ से। बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का अगर कोई मैसेज आना शुरू हो जाता है, मान लीजिए आपकी वीडियो जो बैटरी है वो कम हो जाता है 10-15 परसेंट के बाद डाउन होना शुरू हो जाता है, तो आपको नोटिफिकेशन उसका चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और वॉल्यूम जो की है उसको कैसे आपने यूज़ करना है वो भी यहाँ पे ऑप्शन है। इसके अलावा फ्लैश ऑन करना है कि नहीं करना, ये भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। वीडियो में यहाँ पे स्टेबलाइजेशन का भी ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब मिला जुला के देखा जाए तो बहुत कुछ है दोस्त। अगर बाकी आप जब यूज़ करेंगे करेंगे तो आपको पता चलेगा। जैसे कि ये स्टोर लोकेशन डाटा भी यहाँ पे, मतलब लोकेशन कहाँ पे आप कर रहे हैं वो भी यहाँ पे ये उठा लेगा डाटा। वीडियो ऑटो रोटेशन में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, रेजोल्यूशन कितना चाहिए, हाईएस्ट चाहिए या फिर लोअर चाहिए, मतलब हाईएस्ट अगर रहेगा तो वीडियो वो लंबी फाइल बनती है, बड़ी फाइल बनती है। फ्रेम रेट कितना चाहिए आपको वीडियो का, और यहाँ पे देखिए सोर्स का जो ऑडियो का सोर्स है वो कौन सा चाहिए, वीडियो कैसा चाहिए, ये सारा कुछ ही यहाँ पे है दोस्त। बहुत ही अच्छी यहाँ पे इस एप्लीकेशन में है। और ये देखिए यहाँ पे नाइट वर्जन भी यहाँ पे आपको अवेलेबल है। वाइट बैलेंस भी करेगा ऑटो में, मतलब आपको ज़्यादा सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली सारा ही कुछ कर देगा, ठीक है दोस्त। इसके बाद लिमिट का मैंने आपको बता दिया था, रिपीट का भी मैंने आपको बता दिया था, रिपीट रिकॉर्डिंग भी शुरू हो जाएगी अगर आप यहाँ से कर सकते हैं तो। और ये देखिए कितने बार आपको रिपीट करना है वो चीज़ भी यहाँ पे है, मतलब आप जितनी बार चाहें रिपीट पे लगा दें और वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होता जाएगा रिपीट हो हो के। तो ये बहुत अच्छी बात है दोस्त। इसके अलावा इस एप्लीकेशन में हमें थीम भी मिल रहा है, जो अगर हम ऑटो पे रखें तो ये मतलब कि जिस भी तरह का हम थीम चला रहे हैं, मतलब कि डार्क थीम चलाएं या फिर जो वाइट थीम चलाएं, जो भी थीम हम चला रहे हैं उसका अकॉर्डिंग ये एप्लीकेशन भी हो जाएगा। फ़िलहाल हम देख लेते हैं अपने गैलरी में आके, तो ये देखिए गैलरी का ऑप्शन ये रहा, यहाँ पे भी एक ऐड चलेगा और ऐड चलने के बाद हमारा गैलरी ओपन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हमने कट किया और ये हमारा गैलरी आ गया। बाकायदा मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे ही हिडन तरीके से मैंने वीडियो एक रिकॉर्ड भी किया था। तो ये देखिए वीडियो की क्वालिटी देखिए, और इस समय मैंने स्टेबलाइजेशन ऑन नहीं किया था, फिर भी जैसे कि कोई मीटिंग हो रही थी और वहाँ का मुझे शूट करना था, तो देखिए कितनी अच्छी क्वालिटी है। ऑडियो मैंने बंद कर दिया अभी, आपको वो वैसे कि डिस्टर्बेंस ना आए, बट सारी वीडियो मैंने बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड कर ली और ऑडियो भी आप सुने।
ਆ ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਸਲਾਹ ਕਰ। Seven eight one four five.
मतलब मेरे कहने का ये है कि यहाँ पे ऑडियो की क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे रिकॉर्ड होती है। तो दोस्त मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सारा आपको समझ में आ गया होगा, और आपको अगर इस एप्लीकेशन को अपग्रेड करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। और मतलब कि अपग्रेड मतलब ये हो गया कि इस एप्लीकेशन को आप परचेज़ कर सकते हैं। परचेज़ कर लेंगे तो ये ऐड आने बंद हो जाएंगे, उसके बाद ये एप्लीकेशन और भी बढ़िया हो जाएगा। तो दोस्त मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Good bye.